हेलो एवरीवन, जैसा कि जब से ACF का नोटिफिकेशन आया है, काफ़ी सारे लोग इसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं। तो इस वजह से हम क्या करेंगे कि ये जो न्यू लेक्चर सीरीज़ है उसमें हम प्रीवियस ईयर पेपर्स जो है वो सॉल्व करेंगे। तो अभी हम क्या स्टार्ट करने जा रहे हैं, 2017 में जो ACF का पेपर हुआ था उसमें जो Paper-2 है, साइंस का पेपर है, हम उसे सॉल्व करने वाले हैं। तो इस वीडियो में हम फर्स्ट से लेके 30 तक के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहला सब्जेक्ट जो इसमें है वो है chemistry. आज हम क्या करेंगे, chemistry के सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे विथ आंसर एंड explanation. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, ये मेटलर्जी से क्वेश्चन आया हुआ है। अगर आपको मेटलर्जी डिटेल में पढ़नी है तो आप मेरे, अ, प्ले-, प्लेलिस्ट जो है वो वहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं। वहाँ पे मैंने मेटलर्जी से जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, जितने भी उससे रिलेटेड टॉपिक्स हैं, सब मैंने कवर किया हुआ है। तो आप वहाँ पे वीडियो देख सकते हैं। और अगर आपको बुक से स्टडी करनी है तो ये क्लास ट्वेल्थ का, अगर आप CBSE से हैं तो क्लास ट्वेल्थ चैप्टर नंबर 6 है ये, आप वहाँ से भी पढ़ सकते हैं। और सीजी बोर्ड में भी ये इंक्लूड है तो आप वहाँ से भी पढ़ सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए, what is copper matte. Copper matte, copper matte किन चीज़ों से मिलकर बनता है? ये दो चीज़ों से मिलकर बनता है। इसका जो राइट आंसर है वो है option number B, copper sulphide, और उसमें स्मॉल अमाउंट में पाया जाता है आयरन सल्फाइड। ठीक है, मेटलर्जी में हमने इसे डिटेल से पढ़ा था कि जब हम कॉपर पायराइट से कॉपर का एक्सट्रैक्शन करते हैं तो एंड में जो वो लिक्विड फॉर्म होता है वो दो चीज़ों से मिलकर बना होता है, copper sulphide and iron sulphide. ठीक है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें पूछा गया oxidation state of chlorine in bleaching powder. Bleaching powder में क्लोरीन का ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होता है? पहले तो ये समझिए जो ऑक्सीडेशन स्टेट होता है वो कैसे निकाला जाता है। ठीक है, तो जैसे सबसे पहले आपको इसमें ये पता होना चाहिए कि ब्लीचिंग पाउडर का फॉर्मूला क्या होता है। जो जैसे ये कॉमन कॉमन चीज़ें हैं like plaster of Paris, gypsum, ये जो छोटे छोटे कंपाउंड हैं, ये इसका आपको फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए। बेकिंग सोडा, कॉस्टिक सोडा, ये सारी चीज़ों के फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए। तो ब्लीचिंग पाउडर का फॉर्मूला होता है C A O C L two, जिसे हम किस तरह से लिख सकते हैं, जैसे यहाँ पे दो क्लोरीन है तो इसे हम सी ए ओ और उसके बाद सी एल इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। तो इसमें हम दोनों जो क्लोरीन है उनका ऑक्सीडेशन स्टेट निकालेंगे। ध्यान से देखिएगा इसे कैसे निकालते हैं। जैसे ये सी ए है और बीच में क्या है, ओ सी एल है और एंड में क्या है, सी एल है। ठीक है, इस तरह से ये तीन एंटिटी है। इसमें कॉपर जो कैल्शियम होता है उसका चार्ज होता है टू प्लस, मतलब इसके पास दो इलेक्ट्रॉन है, ये दो इलेक्ट्रॉन जो है वो डोनेट कर सकता है स्टेबल होने के लिए। क्लोरीन होता है उसके पास माइनस होता है, प्लस का मतलब होता है कि वो डोनर है, मतलब वो दो इलेक्ट्रॉन दे सकता है, माइनस का मतलब होता है कि वो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर सकता है। यहाँ पे वन माइनस है तो मतलब कि ये एक इलेक्ट्रॉन जो है वो एक्सेप्ट कर सकता है, अगर टू माइनस होता है मतलब दो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर सकता है। अब इसके बाद देखिए टू प्लस है, अब ये जो पूरा कंपाउंड है इसे न्यूट्रल होने के लिए बैलेंस होना चाहिए। अब यहाँ पे टू प्लस है मतलब एक और माइनस, मतलब कि ये जो है इसका चार्ज होगा माइनस वन। ठीक है, ओ सी एल का चार्ज होगा माइनस वन। तो जो ये ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन का हमें पता है कि टू माइनस होता है। ठीक है, ठीक है, टू माइनस होता है, बट यहाँ चार्ज क्या है, ऊपर में माइनस वन है। इट मीन्स अगर हम इस क्लोरीन का ऑक्सीडेशन स्टेट निकालेंगे तो इस क्लोरीन का ऑक्सीडेशन स्टेट होगा प्लस वन, प्लस वन होगा तभी तो ये प्लस, ये जो टू माइनस है और प्लस वन है, ये दोनों का को जब मिलाएंगे तब तो ऊपर में जाके यहाँ पे माइनस वन होगा। तो इस तरह से ऑक्सीडेशन स्टेट निकाला जाता है, ठीक है। तो दोनों जो क्लोरीन है, एक क्लोरीन का प्लस वन होगा, दूसरे क्लोरीन का माइनस वन होगा, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। इसमें पूछा गया है व्हाट इज, इसमें से कौन सा है जो एमॉर्फस सॉलिड है। सबसे पहले ये समझिए कि एमॉर्फस सॉलिड क्या होता है। एमॉर्फस सॉलिड ये इसे इस तरह से डिफाइन किया जाता है कि इनका जो इंटरनल स्ट्रक्चर होता है, इनका जो ज्योमेट्रिक शेप होता है वो डेफिनेट नहीं होता, वो इर्रेगुलर होता है। जैसे फॉर एग्जांपल आप कोई भी चीज़ देखते हैं, ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल आप सोडियम क्लोराइड ले लीजिए, तो उसमें क्या होता है कि प्रॉपर ऐसे कंपोजिशन होता है कि यहाँ पे अगर एन ए के एटीएम्स एटम्स है तो उसके बाद क्या होगा कि उसमें बीच बीच में सी एल के एटम्स होंगे, तो वो उसमें क्या होता है एक डेफिनेट शेप होता है। अगर एक एन ए यहाँ है तो सेम डिस्टेंस पे दूसरा एन ए होगा। तो इस तरह से क्या होता है कि उसमें एक प्रॉपर कंपोजिशन होता है, उसे हम क्या कहते हैं, क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर कहते हैं। एक स्ट्रक्चर होता है एमॉर्फस और दूसरा होता है क्रिस्टलाइन। क्रिस्टलाइन में सब कुछ डेफिनेट शेप एंड साइज होता है और इसमें एमॉर्फस में क्या होता है, इरेगुलर होता है। तो इसमें जो राइट आंसर है वो है ग्लास, ठीक है। यहाँ पे आप एग्जांपल में भी देख सकते हैं, ग्लास, प्लास्टिक, जेल, ये सारे जो होते हैं वो इरेगुलर और इनडेफिनिट शेप और इनका ज्योमेट्रिक शेप और साइज इस तरीके का होता है, ठीक है, उनका इंटरनल स्ट्रक्चर। तो इसका राइट आंसर होगा ग्लास। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें पूछा है कैल्कोजेंस किस ग्रुप को कहा जाता है। जैसे कि आपने पढ़ा है कि सब जितने भी पीरियोडिक टेबल में एलिमेंट्स हैं सबको अलग अलग नाम से जाना जाता है। जैसे कि जो ग्रुप वन है उसे हम एल्कली मेटल कहते हैं, उसके बाद जो सेकंड ग्रुप है उसे हम एल्कलाइन अर्थ मेटल कहते हैं, उसके बाद जो लास्ट है एटीन्थ ग्रुप उसे हम नोबल गैस या इनर्ट गैस कहते हैं। तो आपको ये जो कॉमन नेम्स है ये भी पता होना चाहिए। तो ये इसका जो राइट आंसर है वो है group number sixteen. Group number sixteen जो होता है ऑक्सीजन वाला group, oxygen oxygen, sulphur, selenium, tellurium, ये वाला जो ग्रुप है वो ग्रुप सिक्सटीन है और इसका नाम ही कैल्कोजन है। तो ये आपको याद रखना है। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें पूछा गया है which of the following oxide is a amphoteric nature. ठीक है, एम्फोटेरिक नेचर पहले समझिए कि एम्फोटेरिक वर्ड का मीनिंग क्या होता है। एम्फोटेरिक एक ऐसा सब्सटेंस है, ऐसा कंपाउंड है जो कि किसी भी रिएक्शन में एसिड की तरह भी एक्ट कर सकता है और बेस की तरह भी एक्ट कर सकता है। जो एसिड होता है उसका काम क्या होता है, उसका काम होता है प्रोटॉन डोनेट करना, और प्रोटॉन का ही जस्ट अपोजिट क्या होता है, इलेक्ट्रॉन, या फिर इलेक्ट्रॉन पेयर को एक्सेप्ट करना, ठीक है।
सिमिलरली बेस का काम क्या होता है कि वो जो प्रोटॉन है उन्हें एक्सेप्ट करता है, इलेक्ट्रॉन को क्या करता है, डोनेट करता है। तो आपको ये दोनों याद रखने की ज़रूरत नहीं, किसी एक को भी याद रख लीजिए तो ये आपको डेफिनेशन याद रहेगी कि जो एसिड को, एसिड का काम क्या होता है कि प्रोटॉन को डोनेट करना, बेस का काम क्या होता है प्रोटॉन को एक्सेप्ट करना, ठीक है। और इलेक्ट्रॉन के बेसिस पे अगर आप समझेंगे तो जस्ट अपोजिट हो जाएगा। तो सबसे पहले आप सबसे इजी एग्जांपल से समझते हैं वाटर। वाटर क्या होता है कि वो एसिड बेस दोनों की तरह एक्ट कर सकता है, इसलिए उसे एम्फोटेरिक कहते हैं। तो अब यहाँ पे एग्जांपल के थ्रू देखिए किस तरह से उसका रिएक्शन जो होता है। यहाँ पे देखिए water act as base, base का काम, काम क्या होता है कि वो प्रोटॉन को एक्सेप्ट करता है। तो यहाँ पे देखिए ये एच टू ओ है, उसने यहाँ से एच प्लस क्या किया, एक्सेप्ट किया, एक्सेप्ट करके वहाँ पे ये हाइड्रोनियम आयन फॉर्म हुआ। और जब ये एसिड की तरह एक्ट करेगा तो ये क्या करेगा, एच प्लस जो है वो डोनेट करेगा। एच प्लस डोनेट करना मतलब प्रोटॉन डोनेट करना। यहाँ पे उसने अपना H plus N H three को डोनेट किया, इस वजह से क्या हुआ, यहाँ पे वो हाइड्रोक्साइड आयन फॉर्म हुआ। तो इस तरह से आप एग्जाम्पल के थ्रू भी समझ सकते हैं कि एम्फोटेरिक नेचर क्या होता है। इसका मतलब होता है कि एक जो सेम कंपाउंड है वो एसिड और बेस दोनों की तरह एक्ट कर सके, तो इस क्वालिटी को हम एम्फोटेरिक कहते हैं, ठीक है। एम्फोटेरिक सब्सटेंस ऐसे सब्सटेंस को कहा जाता है। तो इसमें आप देख सकते हैं इसमें क्या है, इनमें से कोई भी जो है वो एम्फोटेरिक नहीं है, तो इसका आंसर होगा नन ऑफ दिस। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। इसमें पूछा गया है an example of reversible reaction. Reversible reaction और इरिवर्सिबल रिएक्शन, ये हम जब पहला लेक्चर था chemistry का उसमें हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं कि इनका मतलब क्या होता है। इनका मतलब ये होता है, जैसे कि नाम से क्लियर है कि जैसे कोई ए प्लस बी के बाद सी कोई प्रोडक्ट फॉर्म हुआ, अब क्या होता है कि जो सी है वो वापस रिएक्टेंट में चेंज हो सकता है, तो इसे ही हम रिवर्सिबल कहते हैं। अब यहाँ पे एक एग्जाम्पल भी दिया हुआ है कि क्या है कि N two plus three H two, यहाँ से इससे क्या हुआ, अमोनिया फॉर्म हुआ। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, अमोनिया से वापस ही नाइट्रोजन एंड हाइड्रोजन फॉर्म हो रहा है। तो इस तरह के रिएक्शन को हम कहते हैं रिवर्सिबल रिएक्शन। इसमें क्या होता है, डबल एरो होता है, ये फॉरवर्ड रिएक्शन और ये बैकवर्ड रिएक्शन। ये इस तरह से इसे हम रिप्रेजेंट करते हैं, इस, इस सिंबल को ही कहा जाता है रिवर्सिबल रिएक्शन। अब इसका डेफिनेशन देखिए, प्रॉपर डेफिनेशन क्या होता है। Reversible reaction in a chemical reaction in which the reactants form product in turn react together to give reactant backs. इसमें क्या होता है कि जो रिएक्टेंट होते हैं वो प्रोडक्ट फॉर्म करते हैं और उसके बाद जो प्रोडक्ट फॉर्म होता है वो वापस रिएक्टेंट फॉर्म करता है। और ये जो रिवर्सिबल रिएक्शन होते हैं वो इक्विलिब्रियम में कब पहुंचते हैं, क्योंकि ये जो प्रोसेस है वो कंटिन्यूसली चलती रहती है कि जैसे ये रिएक्टेंट से प्रोडक्ट फॉर्म होगा फिर वापस प्रोडक्ट से रिएक्टेंट फॉर्म होगा। ये रिएक्शन तब तक चलती रहेगी जब तक दोनों का कंसंट्रेशन चेंज होना बंद नहीं हो जाएगा। मतलब कि इन कंसंट्रेशन मतलब कि ये कितने अमाउंट में है, ये जब तक दोनों का कंसंट्रेशन चेंज होना स्टॉप नहीं होगा तब तक ये रिएक्शन चलती रहेगी। तब इसमें से हमें सेलेक्ट करना है कि कौन सा है ऑप्शन जो कि रिवर्सिबल रिएक्शन है। तो पहला देखिए आप, ये सॉलिड मतलब यहाँ पे क्या हो जा रहा है, ये पीपीटी फॉर्म हो जा रहा है, तो इट मीन्स कि ये नहीं है। उसके बाद यहाँ पे हाइड्रोजन गैस रिलीज हो रहा है, ये भी नहीं है। और उसके बाद यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन ये भी नहीं है, ये न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन है और ये ही जो है हमारा राइट आंसर है। Option number C is the right answer, यही है रिवर्सिबल रिएक्शन। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। The thermal decomposition of C A C O three, इसके बारे में जो कुछ ऑप्शंस दिए हुए हैं जिसमें से हमें करेक्ट ऑप्शन चुनना है। ये रिएक्शन फर्स्ट ऑप्शन है, it is reversible reaction in closed pot. पहले आप ये समझिए क्लोज्ड एंड ओपन का यहाँ पे क्या फंडा है। क्लोज्ड एंड ओपन पॉट या फिर इसे सिस्टम भी कहा जाता है, क्लोज सिस्टम और ओपन सिस्टम। क्लोज सिस्टम मतलब कि जैसे आप थर्मस फ्लास्क बॉटल यूज़ करते हैं, क्या करते हैं अगर उसमें आपने गर्म पानी रख दिया तो वो क्या रहेगा कि आप चार घंटे पाँच घंटे दिन भर भी रखेंगे तो अंदर का पानी बिल्कुल गर्म होगा, क्योंकि बाहर से अंदर ना कोई गैसेस का एक्सचेंज होता है ना कोई मैटर का एक्सचेंज होता है। ये जो होता है पूरे जो बाहर का एनवायरनमेंट है उससे आइसोलेट रहता है ये थर्मस फ्लास्क। तो इसी का मतलब है कि ये क्या है, क्लोज सिस्टम कहलाएगा कि यहाँ पे ना गैसेस एक्सचेंज हो रही है ना ही यहाँ पे मैटर का एक्सचेंज हो रहा है। उसके बाद जो ओपन सिस्टम होता है, ओपन सिस्टम मतलब कि जैसे कि आपने कोई भी ग्लास में पानी रख दिया तो ये क्या हो जाएगा, कुछ देर बाद ठंडा हो जाएगा, तो इसे ओपन सिस्टम कहते हैं। तो यहाँ पे पहला जो पॉइंट दिया गया है कि reversible reaction in closed pot, तो इस ये ऑप्शन क्या हो जाएगा, ये करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि अगर इसका रीज़न क्या है कि अगर हम इसे क्लोज सिस्टम में रखेंगे तो यहाँ पे क्या होगा कि जब सी ए ओ और सी ओ टू फॉर्म होगा तो सी ओ टू गैस बाहर रिलीज़ नहीं हो पाएगा। अगर ये बाहर चले जाता तो क्या हो जाता, ये इरिवर्सिबल रिएक्शन हो जाता, बट ये अंदर में ही है तो ये वापस से कैल्शियम कार्बोनेट फॉर्म कर देगा। इस वजह से option A and option B दोनों सही है, इसलिए इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। इसमें पूछा गया है what is the monomer of Teflon. Polymer भी हमने काफ़ी अच्छे तरीके से पढ़ा है, जितने भी इंपॉर्टेंट पॉलीमर्स हैं उनके बारे में, उनका स्ट्रक्चर, उनका उनका जो मोनोमर है, ये सारी चीज़ें हमने अच्छे से कवर किया। आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो ये जो टेफ्लॉन होता है उसका मोनोमर पूछा गया है, तो इसमें से जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर वन टेट्राफ्लोरोइथीन। ठीक है, इसकी जगह अगर आपको स्ट्रक्चर भी दे दे तो भी आप इजीली समझ सकते हैं कि टेट्रा मतलब क्या होता है, फोर, फ्लोरो मतलब फ्लोरीन और इथीन मतलब कि इथ मतलब होता है दो कार्बन और ईन मतलब कि डबल बॉन्ड। इसलिए इसका जो राइट आंसर है वो होगा टेट्राफ्लोरोइथीन। आपको इसका स्ट्रक्चर भी याद रखना है। टेफ्लॉन के बारे में आप एक और इंपॉर्टेंट चीज़ याद रख सकते हैं, इस तरह का भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन सा पॉलीमर है जो कि किचन में यूज़ किया जाता है फॉर नॉन स्टिक कुकवेयर, तो उसका जो राइट आंसर होगा वो होगा टेफ्लॉन। टेफ्लॉन का एक काफ़ी इंपॉर्टेंट यूज़ है कि इसका नॉन स्टिक कुकवेयर में यूज़ होता है। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। इसमें पूछा गया है potassium in periodic table, position कहाँ है इसका, पोटेशियम का। तो पोटेशियम को हम के से रिप्रेजेंट करते हैं, तो आप देखेंगे फर्स्ट ग्रुप का ये एलिमेंट है, इसका ये आप देख सकते हैं ये है पोटेशियम। अब इसमें जो ग्रुप्स ग्रुप्स होते हैं वो वर्टिकल्स जो कॉलम है उनको हम ग्रुप्स कहते हैं और जो हॉरिजॉन्टल कॉलम है उसे पीरियड कहते हैं, ठीक है। तो ये जो पीरियड है तो इसमें क्या है, ये फोर्थ पीरियड और फर्स्ट ग्रुप, तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर वन, ये इसका करेक्ट आंसर है। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। इसमें पूछा गया है the solution of alkali metal in liquid N H three is blue colour due to. अब इसमें पूछा गया है कि जैसे कि हम एल्कली मेटल को लिक्विड अमोनिया में ऐड करते हैं तो क्या होता है, एक ब्लू सॉल्यूशन फॉर्म होता है। इसके पीछे रीज़न क्या है, क्या प्रोडक्ट फॉर्म होता है या फिर इसके पीछे क्या रीज़न है कि जिसकी वजह से ये सॉ ये जो ये ब्लू है वो फॉर्म होता है। यहाँ पे नीचे रिएक्शंस रिएक्शन भी लिखा हुआ है, आप देखिए ये मेटल है, ये लिक्विड अमोनिया है। इसमें क्या हुआ कि मेटल जो आयन है वो इस तरह से फॉर्म हुए। अब इसमें का जो रीज़न है वो आपको अच्छी तरह से समझना है। ब्लू कलर का सॉल्यूशन फॉर्म होने के पीछे जो रीज़न है वो ये है कि एल्कली मेटल के पास क्या होता है, एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन होता है जिसे वो लूज़ करके स्टेबल हो जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल आप सिंपल एग्जांपल ले लीजिए, Na, पोटेशियम, ये सब जितने हैं इनके पास एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन है जिसे कि वो लूज़ करके वो एक स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन हासिल कर लेते हैं। तो वो क्या करता है कि अपना जो एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन है वो अमोनिया सॉल्यूशन को दे देता है, तो इस वजह से वो ब्लू कलर जो है वो फॉर्म होता है। ये क्या करते हैं कि एक जैसे ये लोअर एनर्जी स्टेट है और ये हायर एनर्जी स्टेट है, आपने इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ा होगा। तो इससे क्या होता है कि वो एक इलेक्ट्रॉन लूज करके लोअर एनर्जी लेवल से हायर एनर्जी लेवल में ट्रांसफ़र हो जाता है और इसी दौरान वो विजिबल लाइट से कलर जो है वो एब्जॉर्ब करता है और इस वजह से ये ब्लू सॉल्यूशन फॉर्म होता है। तो इसमें हम ऑप्शन में देखते हैं कि राइट ऑप्शन कौन सा होगा कि क्या फॉर्म हुआ जिसकी वजह से ये ब्लू कलर आया। तो इसमें मेटल आयन तो नहीं है, अमोनिया ये भी नहीं है, इलेक्ट्रॉन भी नहीं है। इसका आंसर होगा option number D, ammoniated metal ion. यहाँ पे आप रिएक्शन में भी देख सकते हैं क्या है, अमोनिएटेड मेटल आयन। तो ये फॉर्म हुआ, इसकी वजह से ही ये जो ब्लू कलर सॉल्यूशन है वो फॉर्म हुआ है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, sodium and potassium salt of long chain monocarboxylic acid are called. Sodium and potassium chain of long monocarboxylic acid किसे कहते हैं? इसका राइट आंसर होगा soap. Soap is the right answer. ये सिंपल सा डेफिनेशन है जो कि अगर आप सोप एंड डिटर्जेंट पढ़ेंगे तो ये जस्ट इसका डेफिनेशन ही है, इसलिए इसमें कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following is a Lewis base. अब लेविस बेस क्या होता है पहले तो ये आप ये समझिए। Any species that has filled orbital containing an electron pair which is not involved in bonding but may form a dative bond with Lewis acid to form Lewis adduct. ठीक, सबसे सिंपल एग्जांपल लेते हैं एन एच थ्री का, अमोनिया का। ठीक है, जैसे कि अगर आपने बेसिक chemistry अगर आपको बेसिक पता होगा तो जैसे इसका एटॉमिक नंबर होता है सेवन, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कितना होगा नाइट्रोजन का, टू एंड फाइव। इसके पास जो फाइव है वो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, तो इसका जो स्ट्रक्चर बनेगा एन एच थ्री का वो किस तरह से बनेगा, नाइट्रोजन और इसके साथ तीन हाइड्रोजन इस तरीके से अटैच हैं और इसके पास एक लोन पेयर होगा यहाँ पे जो किसी से बॉन्डेड नहीं है।
तब ये क्या करेगा कि ये इस इलेक्ट्रॉन पेयर को किसी भी एसिड को डोनेट कर सकता है, ठीक है। तो इसलिए इस वजह से इसे क्या कहा जाता है, लेविस बेस। लेविस बेस की ये प्रॉपर्टी होती है कि उसके पास एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है जो कि वो किसी को भी डोनेट कर सकता है। तो डेटिव बॉन्ड का मीनिंग क्या होता है कि इसे, इसका और नाम भी होता है कोऑर्डिनेट बॉन्ड। जैसे बॉन्डिंग क्या होती है, तीन टाइप्स की होती है, अगर आपने पढ़ा होगा तो आपको पता होगा, electrovalent bond, covalent bond and तीसरा ये डेटिव बॉन्ड। इलेक्ट्रोवैलेंट में क्या होता है कि वो इलेक्ट्रॉन जो है वो डोनेट करता है और दूसरा जो होता है वो एक्सेप्ट करता है। दूसरा क्या होता है कि एक शेयरिंग होती है दोनों के बीच में, और ये जो कोऑर्डिनेट बॉन्ड है उसमें क्या होता है कि ये जस्ट दे रहा है, इस तरह का इसका सिंबल होता है। तो ये डेटिव बॉन्ड का मतलब कोऑर्डिनेट बॉन्ड होता है। तो आई होप आपको लेविस बेस क्या होता है समझ आ गया होगा एन एच थ्री के एग्जाम्पल से। तो अब इसमें हम देखेंगे कि इसमें जो राइट आंसर है वो क्या होगा। तो इसका जो राइट आंसर है वो है, ये है कार्बन मोनोऑक्साइड सी ओ। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है zero point one N N A O H का पी एच क्या होगा। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी। अब इसे हम एक एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे कि ये कैसे निकाला जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट वन दिया है, अगर इसकी जगह आपको पूछ दिया कि zero point zero one N का कितना होगा, तो जैसे कि ये यहाँ पे क्या है, इस अगर इस फॉर्म में लिखेंगे तो ये हो जाएगा ten to the power minus two. इसे आप इस तरह से लिख सकते हैं, जो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन है ten to the power minus two. इससे पता चलता है कि ये एन ए ओ एच का जो पी ओ एच है, जो पी ओ एच होता है और पी एच होता है, दोनों मिल के क्या बना, कितने के बराबर होते हैं, ये फोर्टीन के बराबर होते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे दो है, अगर पी ओ एच यहाँ पे दो है तो ओ एच कितना हो जाएगा, ओ एच हो जाएगा ट्वेल्व। तो सिमिलरली इसमें भी क्या हुआ कि ज़ीरो पॉइंट वन को हम क्या लिख सकते हैं, ten to the power minus one लिख सकते हैं, माइनस वन लिख सकते हैं, यानी इसमें जो ओ एच है, पी ओ एच है, वो वन है, तो ये जो पी एच हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, थर्टीन हो जाएगा, इसलिए थर्टीन है राइट आंसर। आई होप आप लोग को समझ आ गया होगा। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following statement is correct. इसमें से कौन सा स्टेटमेंट है जो कि करेक्ट है। तो सबसे पहले ये समझिए कि एलिमेंट का जो एसिडिक करेक्टर होता है वो क्या होता है। Molecule is donated by ability to lose proton that is H plus. क्या होता है कि वो कितने ईजिली जो है वो अपना एच प्लस डोनेट कर दे रहा है, उसे हम एसिडिक कैरेक्टर कहते हैं। इस टॉपिक का नाम है एसिडिक कैरेक्टर इन हैलाइड्स, ठीक है। तो आप इसे पढ़ सकते हैं, आप पढ़ेंगे ही जब आप पूरी तैयारी करेंगे। तो आप एक को एक एक टॉपिक कवर करना है, तो इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। तो इसमें जो सीक्वेंस है वो किस तरीके का होता है, इस तरीके का होता है, H I, H B R, C L, H F. मतलब कि जैसे जैसे एटम का साइज़ बढ़ता जाएगा, जैसे फ्लोरीन जो होता है उसका साइज़ छोटा होता है और जो उसके बाद क्लोरीन है, ब्रोमीन है, ये सब के जो साइज़ होते हैं वो क्या होते हैं, बड़े होते हैं। तो इससे क्या हो जाएगा कि जैसे अगर साइज़ छोटा है तो उनके बीच क्या होगा, अट्रैक्शन ज़्यादा होगा, बॉन्ड जल बॉन्ड जो है वो जल्दी ब्रेक नहीं होगा। और अगर जो एटम्स है वो बड़े होंगे, तो इससे क्या होगा, उनके बीच जो अट्रैक्शन है वो थोड़ा कम होगा और वो बॉन्ड जो है वो जल्दी डिसोसिएट हो जाएगा, जल्दी ब्रेक हो जाएगा। तो इस वजह से क्या होगा कि जो जल्दी ब्रेक होगा वो क्या होगा कि वो ज़्यादा एसिडिक है, ठीक है। तो यहाँ पे आप समझिए कि क्या होगा, C H four is more acidic than N H three, तो ये गलत है क्योंकि इनके बीच क्या है, कोवेलेंट बॉन्ड है और ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है, तो ये जो है वो एच प्लस डोनेट नहीं कर सकते। उसके बाद बोला गया H plus is H H F is more acidic than H I, ये भी नहीं हो सकता क्योंकि फ्लोरीन जो है वो मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, वो एच प्लस डोनेट कर ही नहीं सकता क्योंकि उनके बीच क्या है, स्ट्रॉन्ग एफिनिटी है, स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन है, तो ये भी नहीं हो सकता। उसके बाद बोला गया है H C L is more acidic than H B R, B R का साइज़ ज़्यादा होता है मतलब ये जल्दी एच प्लस डोनेट कर सक कर सकता है, इस वजह से सी भी नहीं हो सकता। H F is more acidic than H C L, H F तो क्या है, इसे हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि फ्लोरीन जो है मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, तो ये भी नहीं हो सकता। तो इसलिए इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ई, ठीक है। वीडियो का थोड़ा लंबा हो रहा है बट क्या हो रहा है कि इसमें मैं आपको एक्सप्लेनेशन भी दे रही हूँ, इस वजह से ये थोड़ा लंबा होगा, धीरे धीरे होगा, बट आपको एक एक टॉपिक अच्छी तरीके से समझना है। ये क्वेश्चन अब देखिए fifteen number, pH of pure water is changed on addition of C H three C O N A. P H अगर प्योर वाटर में जो प्योर एच टू है उसमें अगर हम ये सी सॉल्ट यूज़ कर जब ऐड करेंगे तब पीएच कितना होगा। ये क्वेश्चन टेलीग्राम ग्रुप में भी काफ़ी लोग पूछ रहे थे, तो इसका आंसर देखिए, इसमें क्या होगा, जो पीएच है वो सेवन से ज़्यादा होगा। जैसे जो पीएच स्केल होता है उसमें क्या होता है, सेवन जो होता है वो न्यूट्रल होता है, अगर सेवन से ज़्यादा है तो वो बेसिक होता है और सेवन से कम होता है तो वो एसिडिक होता है। तो इसमें देखिए कि क्या होता है कि अगर इस तरह के जो सॉल्ट्स होते हैं इनमें क्या होता है कि strong base and weak acid, ये जो सॉल्ट होते हैं वो स्ट्रॉन्ग बेस और वीक एसिड से बने होते हैं। जैसे इसमें क्या है, C H three C O H है और ये एन ए ओ एच का पार्ट है, तो इस वजह से क्या होगा, ये स्ट्रॉन्ग एसिड है और ये वीक बेस है। तो ऐसे केस में क्या होता है कि जब ये एक्वा सॉल्यूशन में जाते हैं तो एनायन जो होता है वो हाइड्रोलाइज होके वो ओ एच आयन फॉर्म करता है। जितने भी वहाँ ये एनायन है मतलब C H three C O, anion का मतलब होता है नेगेटिवली चार्ज, कैटायन का मतलब होता है पॉजिटिवली चार्ज। तो यहाँ पे क्या होता है कि H प्लस का जो कंसंट्रेशन है वो डिक्रीज होता है। H प्लस भी होता है जो कि एसिडिक कैरेक्टर, किसी भी लिक्विड में अगर H प्लस ज़्यादा है तो वो एसिडिक है और अगर OH ज़्यादा है तो वो क्या है, बेसिक कैरेक्टर है। तो यहाँ पे जैसे ये H प्लस है, H प्लस का जो कंसंट्रेशन है वो डिक्रीज़ होता है, डिक्रीज़ होने की वजह से ही जो pH है वो सेवन से ज़्यादा होता है, क्योंकि H प्लस का डिक्रीज़ होना मतलब कि एसिडिक कैरेक्टर का डिक्रीज़ होना। अब इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, isotope of hydrogen differs in, जिनको पता है अच्छी बात है, जिनको नहीं पता है वो ध्यान से समझिए। जो एटम का बेसिक स्ट्रक्चर होता है वो क्या होता है, यहाँ पे प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन पाए जाते हैं और ये मिलकर ये न्यूक्लियस फॉर्म होता है। जिस तरह से सूर्य के चारों ओर जो प्लेनेट जो है वो रिवॉल्व करते हैं, उसी तरह इसमें भी इस तरह का शेल बना होता है और इसमें जो इलेक्ट्रॉन है वो फास्ट स्पीड से रिवॉल्व करता है। तो ये होता है एटम का स्ट्रक्चर। तो ये जो न्यूक्लियस है, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, इनका ये दोनों मिलकर क्या बनाते हैं, ये मास नंबर कहलाता है। Number of proton plus number of neutron क्या होता है, मास नंबर होता है। और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो होते हैं ये होता है एटॉमिक नंबर, क्योंकि इलेक्ट्रॉन एंड प्रोटॉन जो होते हैं वो सेम नंबर में होते हैं, तभी तो एटम जो है वो न्यूट्रल रहेगा, ठीक है, इस वजह से ये, तभी तो ये न्यूट्रल होगा। तो इस तरह से होता है एटॉमिक नंबर और मास नंबर। तो आइसोटोप किसे कहा जाता है कि जैसे दो हाइड्रोजन के दो ये एलिमेंट हैं, इनका एटॉमिक नंबर तो सेम होगा पर मास नंबर जो होगा वो डिफरेंट होगा। तो ऐसे ही जो एलिमेंट है उन्हें हम आइसोटोप कहते हैं, ठीक है। और सिमिलरली आइसोबार होता है, उसमें क्या होता है, same mass number different atomic number. तो इस तरह से आपको समझ आ गया होगा कि इनका अगर आइसोटोप है मतलब मास नंबर डिफरेंट है, मास नंबर डिफरेंट है मतलब कि इसमें न्यूट्रॉन की जो संख्या है वो अलग होगी क्योंकि ये आइसोटोप है। तो इनका इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, Portland cement does not contain. Portland cement does not contain, इसका जो राइट आंसर है वो आई थिंक मेरे हिसाब से तो ऑप्शन नंबर डी होना चाहिए, पर कहीं कहीं पे ऑप्शन नंबर बी भी लिया गया है। तो अगर आप लोग में से किसी को ये पता हो इसका इसका फाइनल आंसर तो आप लोग comment सेक्शन में बता सकते हैं, अदरवाइज मेरे अकॉर्डिंग इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी होना चाहिए। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, copper pyrite is concentrated by the method. यहाँ पे जितने भी मेटलर्जी के क्वेश्चंस हैं उनका सबका थ्योरी मैंने लेक्चर में कवर करा है, तो अगर आपने नहीं देखा तो आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। Copper pyrite is concentrated by the method, कौन सा मेथड यूज़ करते हैं, फ्रोथ फ्लोटेशन प्रोसेस की। काफ़ी इजी क्वेश्चन है। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following is not a linear polymer. ये भी हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं लेक्चर्स में। इसमें बोला गया है कि कौन सा है वो लीनियर। लीनियर का मतलब क्या होता है आप ये समझिए, is a long continuous chain of carbon carbon bond with remaining two valence bond attach to hydrogen और अदर रिलेटिवली स्मॉल हाइड्रोकार्बन। इसमें बोला गया है कि कौन सा लीनियर, लीनियर मतलब कि वो स्ट्रेट चेन से कार्बन कार्बन ऐसे इस तरह से जुड़े हुए हैं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा option number E, none of this, क्योंकि इन सब का स्ट्रक्चर भी हम एक बार देख लेते हैं कि किस तरीके का स्ट्रक्चर होता है। इसमें आपको देख सक देख सकते हैं फिगर में क्या है, सब एक लीनियर चेन में जुड़े हुए हैं, कार्बन कार्बन इनके बीच बॉन्ड है। तो ये क्या हो रहा है कि ये सब एक लीनियर चेन से जुड़े हुए हैं और इनके पास दो जो दूसरे एलिमेंट है वो इस तरह से ऐसे अटैच हैं। तो लीनियर का मतलब यही होता है कि क्या वो एक स्ट्रेट चेन में से जुड़े हों। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा नन ऑफ दिस। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, मालाचाइट इज द ओर. आपको जितने भी इंपॉर्टेंट ओर है स्पेशली कॉपर के, आयरन के, एल्यूमिनियम के, ये तीन जो होते हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। तो इनके जो ओर्स हैं वो आपको याद रखना है। तो ये जो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा कॉपर।
तो कॉपर तो यहाँ पे ऑप्शन में ही नहीं है, तो इस वजह से क्या होगा, नन ऑफ दिस। ये जो है ये कॉपर का ओर है, तो ये आपको याद रखना है। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following is a paramagnetic. इसके पीछे थोड़ा सा कॉन्सेप्ट जो है वो थोड़ा डिफिकल्ट है, तो अगर आपने को याद होगा इलेवेंथ क्लास में आपने केमिकल बॉन्डिंग चैप्टर पढ़ी है, तो उसमें ये पैरामैग्नेटिक किस तरीके से निकालते हैं, ये है इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा option number C N O two. ठीक है, एन ओ टू जो होता है वहाँ उसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं। पैरामैग्नेटिक का मतलब ही होता है अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, डायमैग्नेटिक मतलब कि पेयर्ड इलेक्ट्रॉन। तो इस वजह से इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, तो जिसको इसके पीछे का कॉन्सेप्ट समझना है वो यहाँ पे देख सकते हैं, और जिसको अगर ये स्किप करना है तो वो आगे फॉरवर्ड भी कर सकते हैं। तो आइए इसे हम बहुत अच्छी तरीके से समझते हैं कि ये जो ये पैरामैग्नेटिक होता है वो किस तरह से फाइंड आउट किया जाता है। तो सबसे पहले देखिए ये मॉलिकुलर ऑर्बिटल थ्योरी, ये हम यहाँ पे एग्जाम्पल लेंगे। जैसे यहाँ पे हमने एनओ का सॉल्व किया और यहाँ पे क्या है ये ऑक्सीजन का है, तो कोई किसी भी एक को लेके सॉल्व किया जा सकता है। मैं यहाँ पे ईजी एनओ को लेती हूँ क्योंकि इसका आंसर एनओ टू है। तो यहाँ पे देखिए ये बीच का क्या होता है, ये एनओ होता है, और इधर जो हमने लेफ्ट में बनाया हुआ है ये जो ऑर्बिटल्स हैं ये नाइट्रोजन है, और इधर जो राइट में बनाया है मैंने ये ऑक्सीजन के हैं। ठीक है, अभी आपको पता होगा कि नाइट्रोजन का जो एटॉमिक नंबर वो सेवन होता है, इसके पास फाइव वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, तो इस फाइव वैलेंस इलेक्ट्रॉन को ही हम यूज़ करेंगे, और इसके पास जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं वो सिक्स इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो इसे ही हम यूज़ करने वाले हैं। तो ये देखिए जैसा कि आपने इलेवेंथ में पढ़ा होगा जो इसका इस टाइप का कॉन्फ़िगरेशन होता है कि one S two, two S two, one S two, two S two, ठीक है, टू पी, जितने इलेक्ट्रॉन्स बचे होते हैं उसे हम उसमें फिल करते हैं। तो जो एस होता है वो क्या होता है, सिंपली एक बॉक्स होता है, जो पी होता है उसमें थ्री बॉक्सेस प्रेजेंट होते हैं, वन टू एंड थ्री। एक एक बॉक्स में हम क्या कर सकते हैं, इलेक्ट्रॉन इस तरीके से फिल करते हैं और दोनों का अपोजिट स्पिन होता है। तो यहाँ पे जस्ट हमने ये बॉक्स ही बनाया हुआ है कि ये एस है और ये पी ऑर्बिटल है। अभी मैंने बताया ना कि एस में जो क्या होता है वो उसमें सिर्फ एक बॉक्स होता है और पी में क्या होता है थ्री बॉक्सेस होते हैं, और उसमें हम अपोजिटिव अपोजिट जो है फिल करते हैं। आपने ये पढ़ा होगा पॉली एक्सक्लूसिव प्रिंसिपल, हाइगेंस प्रिंसिपल, तो ये सब जो है उस इलेवेंथ क्लास में आपने पढ़ा होगा। तो अब देखिए जो इसके पास क्या है फाइव वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, तो हमने क्या किया एस को फिल कर दिया, इसके पास सिक्स वैलेंस इलेक्ट्रॉन है तो इसका भी जो एस वाला है वो हमने फिल कर दिया। ठीक है, वन एस को हम नहीं लेते क्योंकि वो फिल है ऑलरेडी, वो अगर उससे भी आप बनाना चाहें तो इसके नीचे बना सकते हैं। अब इसके पास क्या हुआ, दो हमने यहाँ फिल कर दिया, अब इसके पास तीन बचा हुआ है तो तीन को हमने यहाँ फिल कर दिया। ऑक्सीजन क्या है, ऑक्सीजन का भी हमने चार यहाँ पे फिल कर दिया। ठीक है, अब इन दोनों को आप ऐड करिए, कितने हैं टोटल, ये ये टोटल है three plus four equal to seven. अब क्या करेंगे हम, जो यहाँ पे एन ओ का जो यहाँ पे हमने ऑर्बिटल बनाया है उसे हम फिल करेंगे। तो जो सेवन है तो यहाँ पे क्या किया हमने, यहाँ पे सिक्स जो है वो यहाँ पे फिल हो गया, अब उसके बाद जो एक बचा वो यहाँ ऊपर हायर ऑर्बिटल में ये फिल हो गया। तो अब आप देख सकते हैं ये अनपेयर्ड है, अनपेयर्ड है, इस वजह से ये जो एनओ है वो पैरामैग्नेटिक है, क्योंकि इसके पास ये अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। अगर ये यहाँ पे क्या होता कि ये सारे फील्ड होते तो इस वजह से क्या होता कि ये पैरामैग्नेटिक नहीं होता, ये डायमैग्नेटिक होता है। बट यहाँ पे ये अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, इस वजह से ये पैरामैग्नेटिक है। आई होप आप लोग को समझ आया होगा, वरना आप इसके डिटेल अगर आपको चाहिए होगा तो मैं उस पर भी वीडियो बना दूँगी। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, और question number 22, which of the following molecule is not angular in shape. कौन सा है जो इसमें एंगुलर नहीं है? एंगुलर का मतलब पहले आप समझिए कि एंगुलर का मतलब होता है, इसे हम बेंट या वी शेप्ड भी कहते हैं, कि मतलब कोई भी एलिमेंट, मतलब कि कोई भी कंपाउंड जिनके बीच एंगल फॉर्म हो रहा है, ठीक है। Which has an angle about 105, जो वाटर होता है उसमें 105 के आसपास एंगल बनता है, तो ऐसे जो कंपाउंड होंगे उन्हें हम एंगुलर कहते हैं। तो इनमें से अगर आप सबका शेप बनाएंगे तो इसमें आपको पता चलेगा कि सभी जो है वो एंगुलर है, तो इस वजह से इसका आंसर हो जाएगा option number E, none of these. इसके बाद क्वेश्चन नंबर 23 है, इसमें पूछा गया है कार्बोक्सिलेट आयन का स्ट्रक्चर बताना है आपको। तो पहले ऐसे आप ऑप्शन से ही देखिए, आपको अपना थोड़ा लॉजिक लगाना है कि इसमें क्या हो सकता है ऑप्शन। ऑक्सीजन जो होता है वो उसके, उसके पास क्या होता है, टू माइनस उसका चार्ज होता है। टू माइनस मतलब कि वो दो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करना चाहता है, वो इलेक्ट्रोनेगेटिव है, वो इलेक्ट्रॉन्स को अट्रैक्ट करता है, और जो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है उसके पास क्या होता है कि नेगेटिवली चार्ज। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें क्या है, पॉजिटिव नेगेटिव, मतलब ये भी नहीं हो सकता। उसके बाद ये इसमें भी देख सकते हैं पॉजिटिव पॉजिटिव, ये भी नहीं हो सकता। यहाँ पे भी नेगेटिव पॉजिटिव, तो ये भी नहीं हो सकता। इस वजह से क्या होगा, option number B is the right answer, क्योंकि जो इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट होते हैं वो इलेक्ट्रॉन जो है वो अट्रैक्ट करते हैं, और जो इलेक्ट्रॉन अट्रैक्ट करता है, एक्सेप्ट करता है, उसके पास क्या होता है, पार्शियली नेगेटिव चार्ज डेवलप्ड होता है। इसलिए इसका ऑप्शन नंबर बी है वो राइट आंसर होगा। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। A copolymer is formed when. Copolymer क्या होता है, ये पॉलीमर चैप्टर का है जो कि क्लास ट्वेल्थ के सिलेबस में है। कोपॉलीमर ये होता है कि जब कोई भी टू और more different monomers react with each other तो उसे हम कोपॉलीमर कहते हैं। होमोपॉलीमर जो होता है वो सेम टाइप के मोनोमर से बनता है, और जो कोपॉलीमर होता है वो डिफरेंट टाइप के मोनोमर से मिलकर बनता है। तो इस तरह से आपको इसका डेफिनेशन याद रखना है कि what is copolymer and what is homopolymer. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है oil and fats are. Oil and fats क्या होते हैं? ये होते हैं ट्राइग्लिसराइड्स, मतलब कि ट्राई एस्टर ऑफ ग्लिसरॉल। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। ये क्या है, जस्ट जनरल इन्फॉर्मेशन है, तो ये आपको याद रखना है। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें पूछा गया है total number of isomeric alcohol with molecular formula C four H ten O.
अब पहले ये समझिए कि आइसोमर क्या होते हैं। आइसोमर का मतलब होता है same molecular formula but different structure, ठीक है। स्ट्रक्चर उनका डिफरेंट होता है बट ये जो मॉलिकुलर फार्मूला है वो सेम होता है, इसे हम आइसोमर कहते हैं। तो इस फार्मूला से आप स्ट्रक्चर बना बना के देखेंगे कि इसको किस कर किस किस तरह से बनाया जा सकता है। तो इसमें जब आप बनाएंगे तो पता चलेगा इसमें जो टोटल आइसोमर है वो सेवन बनते हैं, पर सेवन में क्या होता है कि चार उसमें से अल्कोहल फॉर्म होते हैं, तीन जो है वो इथर फॉर्म होते हैं। तो इसमें आपको पूछा गया है टोटल आइसोमर नहीं पूछा है, क्वेश्चन भी आपको ध्यान से पढ़ना है, टोटल नहीं पूछा है, इसमें पूछा गया है कि कितने अल्कोहल फॉर्म हो रहे हैं। तो इसलिए इसका आंसर जो होगा वो होगा option number four, option number third, four is the right answer. इसके बाद हम इसके आइसोमर्स देख भी लेते हैं किस तरीके के होते हैं। सेवन आइसोमर बनते हैं, तो इसका ये देख सकते हैं कि आप यहाँ पे कि चार जो है वो अल्कोहल फॉर्म हो रहे हैं, ठीक है, इसलिए इसका आंसर जो है वो चार है और तीन जो है वो इथर फॉर्म हो रहे हैं। अगर इथर पूछता तो आप ऑप्शन मतलब आपका आंसर होता थ्री, बट यहाँ पे अल्कोहल पूछा है तो आपका आंसर होगा फोर। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें ये ग्रिग्नार्ड रीजेंट से रिलेटेड क्वेश्चन है, ये ऑर्गेनिक chemistry का क्वेश्चन है। When C H three M G I is made to react with formaldehyde, product formed is hydrolysed, we get. यहाँ पे आपको सीधा सीधा ऑर्गेनिक chemistry से क्वेश्चन पूछा गया है। जो ग्रिग्नार्ड रीजेंट होता है उसका हम यूज़ क्यों करते हैं, उसका हम ये जो सी एच थ्री है यहाँ पे लगा हुआ है तो इसे हम सब्सटीट्यूट करते हैं, ठीक है। आपको पता होना चाहिए कि जब ग्रिग्नार्ड रीजेंट और फॉर्मेल्डिहाइड का रिएक्शन होता है तो इस इन दोनों को जब रिएक्ट करवाते हैं आपस में तो इससे अल्कोहल फॉर्म होता है। हाइड्रोलाइज करने के बाद अल्कोहल फॉर्म होता है। तो अल्कोहल फॉर्म होगा तो अल्कोहल तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि दो दो अल्कोहल है, तो इसमें जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, इसमें आपको ये पता होना चाहिए कि ये जो सी एच थ्री है वो सब्सटीट्यूट होता है, तो इससे आपको ईजिली समझ आएगा कि जैसे अब ये है आपका फॉर्मेल्डिहाइड, फॉर्मेल्डिहाइड का फॉर्मूला होता है एच सी एच ओ, तो यहाँ पे एक कार्बन तो ऑलरेडी है, अब ये सी एच थ्री सब्सटीट्यूट होगा तो मतलब इसमें दो कार्बन हो जाएगा। तो इसमें आप देखिए ऑप्शंस में आपको कहाँ दो कार्बन दिख रहे हैं, ऑप्शन नंबर ए, इसलिए ये होगा राइट आंसर। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। Acetic acid exist as a dimer in benzene. जो एसिटिक एसिड होता है वो बेंजीन में डाइमर मतलब कि वो सिंगल क्यों नहीं रहता है, वो डबल क्यों रहता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका ये स्ट्रक्चर है, वो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पे इनके बीच हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है। जैसे इसे ही कहते हैं मोनोमर क्योंकि यह सिंगल है, और ये अगर जो दो आपस में जुड़ जाते हैं तो इसे डाइमर कहते हैं। तो ये ऐसा क्यों होता है, it is due to hydrogen bonding. तो आपको यहाँ पे ऑप्शन में देखना है, ऑप्शन नंबर डी जो है वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, तो इसलिए ये राइट आंसर है। क्योंकि जैसे कि ये दोनों आपस में हैं तो यहाँ पे क्या होता है कि कार्बन से ये दोनों जो है ऑक्सीजन, ये लोग लेके यहाँ पे क्या हो रहा है, नेगेटिवली चार्ज डेवलप कर रहे हैं, नेगेटिवली चार्ज डेवलप कर रहे हैं। और यहाँ पे क्या हो रहा है कि ये जो ऑक्सीजन है ये हाइड्रोजन से ले आ, मतलब इलेक्ट्रॉन्स ले रहा है, इस वजह से क्या हो रहा है यहाँ पे पार्शियल पॉजिटिव चार्ज। तो जब यहाँ पे पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज मिल रहे हैं और यहाँ पे क्या हो रहा है हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही है, तो इस वजह से ये क्या होता है डाइमर फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Such substance which behave both acid and base, ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, क्वेश्चन नंबर टू या थ्री में था ये एम्फोटेरिक। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा एम्फोटेरिक सब्सटेंस, जो एसिड और बेस दोनों की तरह एक्ट कर सकता है उसे हम एम्फोटेरिक सब्सटेंस कहते हैं। अब इसके बाद लास्ट क्वेश्चन है, the combination of H plus O H is equals to H two O. ये ये जो रिएक्शन है इसे हम क्या रिएक्शन कहते हैं? तो इसका आंसर होगा option number B, neutralisation reaction. मतलब कि जो H प्लस होता है वो एसिड होता है और OH जो होता है वो बेस होता है। तो इस वजह से जब ये दोनों को हम मिलाएंगे और यहाँ पे वाटर फॉर्म होगा तो इस ये जो रिएक्शन होगा, रिएक्शन का टाइप क्या होगा, ये होगा न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, मतलब कि उदासीनीकरण। तो इसका आंसर होगा option number B. Thank you everyone for listening me. ये इस वीडियो के जो थर्टी क्वेश्चंस थे वो ओवर हो चुके हैं। अगर आपको आगे और वीडियो चाहिए तो आप comment करें, लाइक करें। अगर मुझे लगेगा कि आप वीडियो, आपको वीडियो पसंद आ रहा है, वीडियो का जो वॉच टाइम होगा वो अच्छा होगा, तो मैं आगे भी इस टॉपिक पे वीडियो बनाऊंगी। आगे भी हम और क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, आगे फिजिक्स, बायोलॉजी, और इसी तरह से हम ये पेपर्स जो है प्रीवियस ईयर वो सॉल्व करेंगे।